Good morning friends, Royals Education की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की तारीख है एक नवंबर और नवंबर की इस महीने की शुरुआत हम करेंगे आ, मतलब किसी खास तरीके से नहीं, वैसा ही रेगुलर तरीका है। हम Current Affairs के इश्यूज़ की बात करेंगे, ऐसे इश्यूज़ की जो कि नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे इंपॉर्टेंस रखते हैं यूपीएससी की रिलेवेंस से, ठीक है। सबसे पहले आज हम बात करेंगे शाइक की, 16 साइक ये क्या है? एक एस्टेरॉयड है, ठीक है। हाल ही में एक स्टडी में पाया गया है कि एक एस्टेरॉयड जिसका नाम है 16 साइक, जो कि मार्स और जुपिटर के आ, को ऑर्बिट करता है, ये माना गया है कि ये पूरा ये एस्टेरॉयड मेटल्स का बना हुआ है, पूरा का पूरा एस्टेरॉयड, और लगभग ten thousand dollar dollar quadrillion quadril sorry मेरी जो प्रोनाउंस वो ही नहीं सही हो पा रही है, अमाउंट इतनी ज़्यादा है। इस एस्टेरॉयड में लगभग टेन थाउजेंड डॉलर क्वाड्रिलियन की वैल्यू हो सकती है, मतलब इतना ज़्यादा ये इकोनॉमी इसमें हो सकती है। आप ये कह सकते हो कि जितनी अर्थ की इकोनॉमी नहीं है उससे कहीं ज़्यादा का इसमें रेयर मेटल्स है, ठीक है। तो काफ़ी धनी ये एस्टेरॉयड माना जा रहा है 16 शाइक। इसके बारे में आप थोड़ा सा एटलीस्ट देखिए यूपीएससी के नज़रिए से इसका नाम बहुत होगा, आप ये जान सकते हैं कि मार्स और जुपिटर को ये ऑर्बिट करता है। और तीसरी बात आप ये जान सकते हैं कि इसमें बहुत रेयर मेटल जैसे आयरन, निकल और क्या बोलते हैं गोल्ड, प्लैटिनम, ये सब पाए जाते हैं और बहुत ही बड़ी मात्रा में। तो ये इसमें याद रखने की ज़रूरत है। इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा बातें हम जान लेते हैं। हालांकि यूपीएससी में पूछे जाने वाला नहीं है कि ये 370 मिलियन किलोमीटर ये दूर है, लोकेटेड है अर्थ से, ठीक है। और ये one of the most massive object है हमारे सोलर सिस्टम के एस्टेरॉयड बेल्ट का, ठीक है। और इसका जो शेप है पोटैटो शेप है, ये यूपीएससी के नज़रिए से इम्पॉर्टेंट है। Bulk Drugs की हम बात करेंगे। Bulk Drugs तो यूपीएससी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ख़ासकर चीन से जो हमारे देश के बीच अनबन हुई उसके बाद से तो Bulk Drugs काफ़ी एक इंपॉर्टेंट विषय बन चुका है। Bulk Drugs या एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, ठीक है। तो बल्क ड्रग और एपीआई, पहले बात तो आप ये जान लीजिए दोनों सेम ही नाम है, सिमिलर नाम है, सेम ही चीज़ों के लिए यूज़ किए जाते हैं। कोई भी जो दवा होती है, देखिए दवा को बनाने में एक ऐसा केमिकल कंपोनेंट होता है जो बहुत ही बेसिक होता है, है ना। जैसे बुखार की आप जानते हैं जितनी भी फीवर की दवाएं होती हैं उनमें पैरासीटामोल मतलब यूज ही यूज्ड ही होता है, अलग अलग भले ही कंटेंट रेशियो में यूज़ हो, बट पैरासीटामोल हर फीवर की मेडिसिन में यूज़ होता है। तो इसी तरह से जो केमिकल इंग्रेडिएंट लगभग हर यू नो एक सॉर्ट ऑफ ड्रग्स या मेडिसिन में यूज़ होता है उसे हम बोलते हैं बल्क ड्रग या एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, ठीक है। अब देखिए बल्क ड्रग की वजह से होता क्या है, ये किसी भी मेडिसिन को जो भी डिज़ायर्ड इफेक्ट है, जो भी हमें इफेक्ट चाहिए वो देता है। एग्जाम्पल के लिए देखिए पैरासीटामोल एक बल्क ड्रग है जो कि पेन के खिलाफ काम करती है, विच एक्ट अगेंस्ट पेन, ठीक है। और ये बाइंडिंग एजेंट्स के साथ मिल जाती है और बाइंडिंग एजेंट्स के साथ मिलने के बाद क्या करती है, एक ऐसा दवाई बनाती है, पैरासीटामोल टैबलेट, कैप्सूल या सिरप जैसे बनती है ना, जो कि हम पेशेंट्स लेते हैं उसे और उसके बाद हमारी डिजीज़ सही हो जाती है, क्योर हो जाती हैं। तो APIs के मैन्युफैक्चरिंग में यहाँ पे एक और हमें बात ध्यान रखनी चाहिए। India में जो है सीन वो ये है कि India में APIs कम बनती हैं। तो ऐसी प्रयास किए जा रहे हैं गवर्नमेंट द्वारा कि APIs का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो ताकि दवाएं बनाने के लिए हमें विदेशों पर डिपेंड ना होना पड़े। और ये मुद्दा काफ़ी दिनों से उठा है, that's why bulk drugs के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, याद रखना बहुत ज़रूरी है। तीसरी हम बात करेंगे स्ट्रीट वेंडर्स की। स्ट्रीट वेंडर्स यानी जो सड़क पे ठेले लगाते हैं, उनकी बात हम क्यों कर रहे हैं यूपीएससी के नज़रिए से, ये कहाँ इंपॉर्टेंट हो गया। देखिए पीएम स्वनिधि स्कीम के बारे में आप सभी जानते होंगे, है ना। पीएम स्वनिधि स्कीम कोरोना के तहत ये लॉन्च की गई थी, जिसमें कहा गया कि जो भी वेंडर्स होंगे उन्हें अबाउट टेन थाउजेंड का वर्किंग कैपिटल लोन दिया जाएगा, ठीक है। और जो कि 24 मार्च या दो हज़ार, 24 मार्च 2020, 24 मार्च 2020 से पहले के जो भी स्ट्रीट वेंडर हैं उन्हें टेन थाउजेंड रुपीज़ का लोन मिलेगा और अगर वो समय रहते चुका देते हैं तो वो लोन में कोई इंटरेस्ट नहीं होगा, ठीक है। तो ये ऐसा कहना था सेंटर का और इसके लिए सेंटर ने लगभग पाँच हज़ार करोड़ का एक स्टिमुलस पैकेज दिया था नियरली फिफ्टी लाख वेंडर्स के लिए। तो इस वजह से हम जान लेते हैं कि स्ट्रीट वेंडर डिफाइन कैसे होते हैं। मतलब यूपीएससी में ऐसी चीज़ें आती हैं, कई बार चीज़ों को डेफिनेशन भी दे दिया जाता है उनके ऑप्शन में। तो स्ट्रीट वेंडर्स को हम ऐसे समझेंगे कि कोई भी व्यक्ति जिसकी एक परमानेंट शॉप नहीं होती उसे हम स्ट्रीट वेंडर मानते हैं। गवर्नमेंट एस्टिमेट्स के हिसाब से स्ट्रीट वेंडिंग India की 14% जो टोटल अर्बन एम्प्लॉयमेंट है उसे कॉन्स्टिट्यूट करती है। यानी जो शहरी रोज़गार है, इनफॉर्मल रोज़गार है, उसका 14% स्ट्रीट वेंडिंग से ही आता है, ठीक है। तो ये रहे आज की इश्यूज़ और मुझे उम्मीद है कि आज की सारी बातों को आपने नोट किया होगा, ध्यान से समझ में आई होंगी आपको। Thank you so much. ये मेरा मेल दिया गया है वो Aditya nine zero zero at the rate Gmail dot com. आप इस पर मुझे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो। और एक चीज़ मैं आप सभी को और बताना चाहूँगा कि तबीयत ख़राब होने की वजह से थोड़ा सा इर्रेगुलरिटी रह गई है पिछले कुछ दिनों में। हो सकता है आपको मेरी वॉइस में भी उतना ज़ोर ना दिख रहा हो, इसके लिए I am very sorry, but मैं जल्दी ही कोशिश करूँगा कि आ, हम फिर से अपने सेशन को पुराने तरीके से शुरू कर सकें। मिलते हैं कल। Thank you again.